बहुत स्वागत है आपका खेल कड्डा में, मैं हूं आपके साथ सुदीप राजपूत। जी हां, एशिया कप 2023 में चैंपियन बनने के बाद भारतीय टीम अपने घर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज के लिए पूरी तरह तैयार है। सीरीज का पहला मैच शुक्रवार यानी कि आज मोहाली में खेला जाएगा। वर्ल्ड कप से पहले भारतीय टीम इस सीरीज में अपनी पांच बड़ी चुनौतियों का हल तलाशना चाहेगी। आपको बता दें कि इन पांच बड़े जो फैक्टर हैं, जब पिच पर ड्यू फैक्टर होगा या गेंदबाजों का कॉम्बिनेशन, नंबर एक जो आता है वो है ड्यू फैक्टर, क्योंकि आप सबको पता है कि इंडिया में ये जो मैच होने वर्ल्ड कप के, वो लगभग सारे मैच डेढ़ बजे से शुरू होंगे। ऐसे में रात में जो ड्यू होगा वो कितना असरदार होगा और टीम इंडिया उससे निपटने के लिए कितना तैयार होगी। फिर बात करें गेंदबाजों का कॉम्बिनेशन, नंबर चार और पाँच का सिरदर्द, निचले क्रम में दमदार बल्लेबाज। सीरीज के पहले दो मुकाबले में कप्तान रोहित शर्मा, विराट कोहली, हार्दिक पांड्या और कुलदीप यादव को आराम दिया गया है। K L Rahul को कप्तानी सौंपी गई है, जबकि तीसरे वनडे में भारतीय टीम अपने सभी स्टार खिलाड़ियों के साथ उतरेगी। भारतीय टीम के कोच राहुल द्रविड़ कंगारुओं के खिलाफ इस सीरीज में टेस्टिंग के लिए पूरी तरह तैयार हैं। वर्ल्ड कप के पहले उनके पास सभी आखिरी मौका है जिसमें वो अपने सभी मुश्किल सवालों का जवाब तलाश सकते हैं। इनका टेस्टिंग के जरिए एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। आइए आपको हम बताते हैं वर्ल्ड कप से पहले किन पांच मुश्किल चुनौतियों का जवाब तलाशना चाहेगी टीम इंडिया। हम बात करेंगे जब ड्यू फैक्टर होगा, यानी कि वर्ल्ड कप में सबसे बड़ा मामला ओस यानी कि ड्यू फैक्टर का है। वर्ल्ड कप अक्टूबर नवंबर में खेला जाएगा, जिसके ज़्यादातर मुकाबले भारतीय समयानुसार दोपहर दो बजे से खेले जाएंगे। ऐसे में शाम के बाद ओस एक बड़ा अहम रोल निभा सकती है। हालांकि इसके लिए आईसीसी ने bcci को ओस से निपटने के लिए पिच पर कुछ घास छोड़ने के लिए कहा। उन्होंने साफ तौर से कहा कि भैया आपके यहाँ ओस ज़्यादा पड़ती है तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, पिच पर थोड़ी घास छोड़ दीजिएगा जिससे ओस से निपटा जा सके और स्पिनरों के भरोसे ना बैठना पड़े। बता दें कि जब ओस अपना रंग दिखाती है तब टारगेट डिफेंस करना काफ़ी मुश्किल होता है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी तीनों वनडे दोपहर डेढ़ बजे से खेले जाने हैं। ऐसे में भारतीय टीम इस सीरीज के दौरान ओस का तोड़ निकालना चाहेगी। टीम मैनेजमेंट देखना चाहेगा कि यदि वर्ल्ड कप के किसी मैच में टीम ओस के फैक्टर में फंसती है तो उसे कैसे निकाल सकेंगे। गेंदबाजों का कॉम्बिनेशन बात की आपको कि वर्ल्ड कप इस बार भारत में होने वाला है। ऐसे में टीम इंडिया अपने घर में होने वाले ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज में अपनी गेंदबाजी कॉम्बिनेशन को लेकर भी सुनिश्चित होगी। इस कॉम्बिनेशन में तेज गेंदबाजी की भूमिका कितनी रहेगी और कितने पेसर कारगर हो सकते हैं, क्योंकि स्पिनरों की जो भूमिका होगी वो किस प्रकार होगी, इन सभी सवालों के जवाब इस सीरीज में ढूंढने की कोशिश रहेगी।
नंबर चार और नंबर पाँच का सिरदर्द भारतीय टीम के लिए कुछ समय से बैटिंग में नंबर चार का सिरदर्द बना हुआ था, लेकिन जब चोट से ठीक होकर K L Rahul ने धमाकेदार पारी खेली तब नंबर चार का सिरदर्द दूर होता दिखा। राहुल ने एशिया कप में इसी नंबर पर बैटिंग करते हुए रन बनाए। राहुल ने पाकिस्तान के खिलाफ नंबर चार पर बैटिंग करते हुए नाबाद 111 रनों की शतकीय पारी खेली थी। हालांकि श्रीलंका के खिलाफ इस मैच में ईशान किशन को भी नंबर चार पर भेजा गया था, जबकि राहुल ने नंबर पाँच पर बैटिंग की थी। ऐसे में टीम मैनेजमेंट को यह स्पष्ट करना होगा कि आखिर नंबर चार और पाँच पर कौन परफेक्ट रहेगा। मिडिल ऑर्डर में दोनों ही नंबर के बल्लेबाज ऋण कहे जाते हैं। निचले क्रम में दमदार बल्लेबाजों का प्रदर्शन। जी हाँ, मिडिल ऑर्डर के बाद टीम को अपने निचले क्रम के बल्लेबाजों पर भी ध्यान देना होगा। नंबर छह पर आपके हार्दिक पांड्या यानी कुंफू पांड्या और नंबर सात पर सर रविंद्र जडेजा आते हैं। मगर उनके बाद आठ और नंबर नौ पर ऐसे प्लेयर आ सकते हैं जो ज़्यादा नहीं खेल पाते। आप ये भी जान सकते हैं नंबर आठ और नौ के लिए ऐसे प्लेयर लाए जा सकते हैं जो ज़्यादा नहीं पर मैच जिताने लायक बैटिंग तो कर ही सकते हैं। यदि बतौर स्पिनर कुलदीप की जगह अश्विनी को मौका मिलता है तो नंबर आठ पर मजबूत बल्लेबाज भी हो सकते हैं। नौ नंबर पर बुमराह कुछ हाथ आजमा सकते हैं यदि फिट होते हैं तो। अक्षर पटेल भी निचले क्रम में काफ़ी अहम हो सकते हैं। इसके अलावा मोहम्मद शमी भी रन बनाने की काबिलियत रखते हैं। तो इन सारे सवालों के जवाब टीम इंडिया के कोच राहुल द्रविड़ तलाशना चाहेंगे इस सीरीज में, क्योंकि तीन वनडे मैचों की सीरीज है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की। आज पहला मुकाबला खेला जाएगा मोहाली में और माना जाता है कि मोहाली में जो ओस होता है वो काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। हमने आपको पहले ही बताया कि इसके लिए आईसीसी ने भी bcci से गुहार लगाया कि बाबू जरा ओस को बचने के लिए कुछ कीजिएगा, यानी पिच पे थोड़ी घास छोड़ दीजिएगा। आज मैच होगा डेढ़ बजे से और ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि जो बैटिंग लाइनअप इंडिया की है, जो इनकी बॉलिंग लाइनअप है, उसमें किसको किसको मौका मिलता है। वाशिंगटन सुंदर को मौका मिलता है या तिलक वर्मा को मौका मिलता है। फिलहाल तिलक वर्मा ने अपना ओडीआई डेब्यू एशिया कप में ही किया था, वहाँ वो काफ़ी निराशाजनक रहे, जीरो रन पर वो आउट हो गए थे। अब आज इस मैच में, उस मैच में भी वाशिंगटन सुंदर को अक्षर पटेल की जगह रखा गया था। फिर वर्ल्ड कप से पहले जिस तरीके से रविचंद्रन अश्विनी, वाशिंगटन सुंदर को टीम में वापसी किया गया इनका, वो कितने कारगर साबित होते हैं ये भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल खेल का अड्डा में इतना ही, धन्यवाद।